नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे levofloxacin 500 मिलीग्राम के बारे में। levofloxacin 500 मिलीग्राम दवा किस लिए दिया जाता है, सॉल्ट कंपोजिशन क्या है, मोड ऑफ एक्शन क्या है, कितना डोजेज लेना होता है हर रोज, side effects क्या है levofloxacin की, और levofloxacin की भारतीय brand name levofloxacin 500 milligram IP जो है, levofloxacin 500 मिलीग्राम आईपी की भारतीय ब्रांड नेम आपके सामने रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट थिंग levofloxacin शुरू करते हैं। फर्स्ट थिंग levofloxacin का सॉल्ट कंपोजिशन। सिंपल सी बात है, levofloxacin ही है जो कि एक एंटीबैक्टीरियल दवा है, antibiotic है। एंटीबैक्टीरियल मतलब ये एक ऐसा दवा है जो बैक्टीरिया को मारेगा, बैक्टीरिया जो इन्फेक्शन तैयार करता है शरीर में, जिससे कि बहुत खतरनाक सिचुएशन बन सकता है, लोग मर भी सकते हैं, वो सारे जो कंडीशंस है उसको वो ट्रीट करने में हम levofloxacin इस्तेमाल कर सकते हैं। कर सकते हैं। अब बात करते हैं levofloxacin की इस्तेमाल कहाँ पे होता है। देखो, levofloxacin की इस्तेमाल जो होता है वो respiratory ट्रैक्ट इन्फेक्शन में होता है। रेस्पिरेशन की जो infections है, मतलब जो respiratory सिस्टम है हमारे सांस तंत्र, वहाँ का कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने में हम levofloxacin 500 मिलीग्राम इस्तेमाल कर सकते हैं। स्किन की कोई भी प्रकार की इस्तेमाल, बाहर की स्किन हो या फिर शरीर के अंदर कोई सर्जरी हो उसके दौरान कोई अगर घाव हो उसको ठीक करने के लिए भी levofloxacin हम यूज़ कर सकते हैं। और UTI, urinary tract infection, जो यूरिनरी ब्लैडर में जो इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने के लिए भी levofloxacin 500 मिलीग्राम की इस्तेमाल होता है। अब बात इस्तेमाल होता है। अब बात करते हैं levofloxacin 500 मिलीग्राम की मोड ऑफ एक्शन, कैसे ये काम करता है। देखो, अलग अलग antibiotic, वो सारे के सारे antibiotic तो बैक्टीरिया को मारता ही है, मगर उसका मारने का तरीका अलग होता है। तो जैसे कि levofloxacin का बैक्टीरिया को मारने का तरीका सिंपल सी अलग है। वो बैक्टीरिया में जो डीएनए है, जैसे कि हमारे शरीर में भी डीएनए है, बैक्टीरिया में भी डीएनए है, तो बैक्टीरिया का जो डीएनए है उसका रिप्लिकेशन चाहिए, मतलब डीएनए से दो डीएनए बनाना पड़ता है ताकि एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बने। तो जब बैक्टीरिया एक से दो बनता है, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, तो उसका डीएनए भी उतनी मात्रा में बढ़ता है। तो डीएनए को बनाने के लिए जो प्रोसेस है वो डीएनए रेप्लिकेशन कहा जाता है। और यहाँ पे levofloxacin 500 मिलीग्राम क्या करता है, वो डीएनए रेप्लिकेशन को रोक के रखता है, इनहिबिट कर देता है। इससे क्या होता है, बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाता। तो ये होता है मोड ऑफ एक्शन। अब बात करते हैं levofloxacin 500 मिलीग्राम का डोजेज क्या है। देखो, टिपिकली अगर बात करें कोई एडल्ट इंडिविजुअल की तो 500 मिलीग्राम दिन में एक ही बार देना होता है, एक बार से ज़्यादा, 500 मिलीग्राम से ज़्यादा levofloxacin नहीं दिया जाता है।
अब बात करते हैं side effects की। देखो, अगर मात्रा ज़्यादा हो गया levofloxacin की तो ऑटोमेटिकली ये एंटीबैक्टीरियल दवा है तो बैक्टीरिया को ज़्यादा मार देगा। अच्छा बैक्टीरिया जो है हमारे आंत में, बड़ी आंत में, उसको भी मार देगा, उससे डायरिया हो जाएगा और नोजिया मतलब उल्टी जैसा फीलिंग, हेडेक, ये सारे सारे चीज़ रहेगा। और बहुत ही रेयर केसेस में टेंडन रप्चर होता है, बहुत ही रेयर केसेस में, अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में बहुत दिनों से अगर कोई levofloxacin ले रहा है तो टेंडन रप्चर हो सकता है, और वो भी एज फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है, और, आ, और, और जेंडर फैक्टर भी वहाँ पे कुछ है, तो ये सारी चीज़ अलग है, बहुत ही रेयर केसेस है। अदरवाइज नोजिया और डायरिया होना, हेडेक, सरदर्द, ये सारी चीज़ें रहता है। अब बात करते हैं levofloxacin 500 milligram. Levofloxacin 500 milligram की इंडियन भारतीय ब्रांड नेम, तो we have Levaquir, we have लेवा लेवोटास, लेवाक्वियर, सो लेवोक्सिन, लेवोटास, लिवोक्वियर, ये तीन अलग अलग ब्रांड नेम मैंने आपको बता दिया, और बहुत सारे हैं मगर ये तीन एग्जाम्पल्स मैंने आपके सामने रखा।
We have levo.
इनमें से ये सारे के सारे levofloxacin 500 मिलीग्राम दवा में से आता है। पर्टिकुलर, जो आपकी इन्फेक्शन है उसको देखने के बाद ही आपके डॉक्टर्स को प्रिस्क्राइब करेंगे। विदाउट प्रिस्क्रिप्शन antibiotic मत लेना, दिस इज अ कॉशन. आज के वीडियो के लिए इतना ही। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, ताकि उन्हें भी जानकारी मिले दवा के बारे में, एंटीबायोटिक्स के बारे में। और antibiotic का जो, आ, सेवन है वो बहुत ही जांच के बाद ही करना चाहिए। Without proper requirement, without proper guidelines इस्तेमाल मत करें, क्योंकि ये अगर गलत इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद की लाइफ को ही डेंजर में नहीं डालेंगे, बाकी सारे लोग जो कभी इस्तेमाल भी नहीं किए होंगे वो सारे लोगों की लाइफ में भी आप इसकी इम्पैक्ट आ सकता है। क्योंकि antibiotic रेजिस्टेंस एक बार किसी बैक्टीरिया की आ गया तो वो अगर हमारे सर्कुलेशन में आ जाता है, वो हमारे सिस्टम में आ जाता है, वो बाकी लोगों को इन्फेक्ट करता है, तो उनमें भी हमारे पास रहने वाले antibiotic से कुछ काम नहीं होगा। और हमारे सामने ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टीरिया जैसे कि M R S A, methicillin resistant staphylococcus aureus, ऐसे बहुत सारे ड्रग, अ, रेजिस्टेंट बैक्टीरिया ग्रोथ हो चुका है। तो इसीलिए बहुत सावधान से यूज़ करें, प्रिस्क्रिप्शन के अलावा यूज़ मत करें, डॉक्टर के पास जाए और सही से जांच करने के बाद ही यूज़ करें और प्रॉपर कोर्स फॉलो करके यूज़ करें। दो लेने से, एक लेने से ठीक हो जाए तो उसको छोड़ दे, ऐसा बिल्कुल कतई ना करें। टोटल कोर्स जैसे आपको कहा गया है उसी को स्टार्ट से एंड तक फिनिश करें।